वाट्सअप गाइज स्वागत है आपके अपने चैनल एंडी क्रियेटर में मैं हूँ आपका अपना अनील और आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक एबस्ट्रैक्ट कलरफूल इल्यूजन बैग्राउंड कैसे क्रियेट करता है एड़ॉप इलेस्टेटर में तो बिना देरी करें चलिए शुरू करता है तो गाइस मैंने आट बोर लिया हुआ है 1920 विट में और 1080 हाइट में आप कोई भी साइज ले सकते हो आपके हिसाप से आपको जितना साइज क्रियेट करना हूँ तो first मैं ellipse रियेट कर लेता हूँ ellipse tool ले लेता हूँ first ellipse tool का shortcut है L यहाँ पर L फ्रेस करता है यह tool एक्टिवेत हो चुका है और यहां पर में click कर लेता हूँ और इसका size देते हैं 500 pixels by 500 pixels और इसे ok करता है अब फिलाल यह black and white में आ ऐचुका है तो first हम इसके feel को none करता है यहां पर feel है इसको none करता है और इसके stroke को weight बढ़ाके 10 करता है और इस stroke को हम अभी color रहेंगे यह वाला gradient तो यह वाला gradient already है तो हम select करता है stroke और यह gradient apply करता है और as it is linear ही रखेंगे और इसको हम first circle को center align करता है तो यह हम एक shape create कर चुक है अब इससे select करता है effect में चाता है desert and transform और transform दे देता है और यहां पर हम कुछ figures देंगे जिससे हम कुछ एक effect create करेंगे 96, 96 और यहां पर हम copies देंगे 70 तो यह कुछ इस तरह से disc जैसे एक effect create होगा और इसको हम यहां पर angle लेंगे 23 और इससे हम ok करता है तो और एक effect इस पर apply करेंगे effect में जाता है disorder and transform zig zag देता है यहां पर हम यहां पर जो rigs per segment है वो हम 7 देता है और यहां पर आपको ज़्यादा कम करना हो तो आप कर सकते हों मैं 12 रखता हूं 16 रखते हैं और इससे smooth रखते हैं और इससे ok करते हैं तो guys यह effect तो radio चुका है पर मैं इससे अगर छूटा बढ़ा करूँ देखिए अब मैं इससे बढ़ा करता हूं तो यहां पर gaps नज़र आ रहे हैं तो इससे मैं undo करता हूं फिर object में जाता हूं expand appearance करते हैं और फिर से एक बार expand करते हैं इससे यह field stock selected रखते हैं और इससे ok कर लेता है और अब हम इससे बढ़ा करेंगे देखिए मैं पहले छोटा कर लेता हूं artboard को और यहां पर देखिए इससे बढ़ा कर लिया और फिर भी यहां पर कोई भी gaps नहीं है और यह background create हो चुका है तो अब यह artboard के size का हम एक rectangle create करेंगे हम rectangle ले लेता है एम प्रेस करकी है यहां पर click कर लेता है और 19-20 width 1080 height के artboard ले लेता है यह same gradient select color दिखा रहा है क्योंकि हम नहीं जो background create किया है वो यह same color का है तो वह भी selected है इसलिए दिखा रहा हूं वो इसे artboard से align कर लेता है और control all करके right click make clip mask करते है तो गाइस अब यहां पर यह जो white है उसको हम color feel करेंगे zoom कर लेते है थोड़ा सा और यहां पर ellipse create करते है L press कर लेते हैं और यहां पर center से ellipse create कर लेते है Alt और Shift प्रेस करके थोड़ा सा बड़ा create करेंगे और इसके gradient को reverse करेंगे यहां पर selected रखते हैं और यहां पर field color को select करेंगे gradient reverse करेंगे right click arrange send to back करेंगे अब देखेंगे यहां पर color match हो चुका है थोड़ा थोड़ा तो guys हमारा यह background ready हो चुका है और आशा करता हूं कि आपको यह background effect बहुत अच्छा लगा होगा और अगर आपने इससे कुछ सीखा हो तो please like करें comment करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक share करें ताकि वो भी इस तक के creative creative designs बनाना सीख सके तब पक के लिए ज्यादा से ज्यादा practice करें और imagine करके कुछ create करने की कोशिश करें Thank you for watching, धन्यवाद, जहिन